हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन बहुत सारे वीडियोस आ चुके हैं। अभी अभी यस दोस्तों, जस्ट आधे घंटे पहले भी आप लोगों ने देखा होगा अदानी से रिलेटेड ऑलरेडी एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ हम लोगों ने यहाँ पे कवर की थी। एंड इस वीडियो में भी एक और नई ब्रेकिंग न्यूज़ हम लोगों को यहाँ पे अदानी से रिलेटेड ही हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो ज़रूर इन सभी वीडियोस को अगर आपको स्टडी करना है तो इन सभी वीडियो के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, अगर आप चाहो तो इनको भी स्टडी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों एक बहुत बड़ा हम लोगों को यहाँ पे खेल देखने को यहाँ पे मिला है। लिटरली मतलब अगर आप लोग यहाँ पे मीडिया सेक्टर में क्या-क्या चीज़ें चलती है इससे रिलेटेड अगर आप लोगों को नॉलेज यहाँ पे होता होगा तो डेफिनेटली ये जो न्यूज़ है वो कितनी बड़ी न्यूज़ है इसका अंदाज़ा आप लोगों को आसानी से यहाँ पे लग चुका होगा। सो यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों, यस वापस जैसे मैंने कहा लास्ट वीडियो भी अदानी से रिलेटेड था, इस वीडियो में भी अदानी से रिलेटेड ही बात होने वाली है क्योंकि खबर ही ऐसी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो खबर क्या है दोस्तों, तो आप सभी लोगों को पता है कि अदानी हर सेक्टर में एक्सपांड हो ही रहे हैं, जो कि जैसे लास्ट वीडियो में भी मैंने आप लोगों को बता दिया हर एक सेक्टर में। तो दोस्तों मीडिया सेक्टर में भी अदानी हम लोग को एक्सपांड होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। मतलब अलग अलग कंपनीज वो खरीदते ही जा रहे हैं, खरीदते ही जा रहे हैं, खरीदते ही जा रहे हैं। एंड दोस्तों इससे रिलेटेड एक गजब की ब्रेकिंग न्यूज सामने यहाँ पे आ चुकी है, एनडीटीवी। यस दोस्तों एनडीटीवी आप लोगों को पता ही होगा, बहुत ही पॉपुलर न्यूज़ चैनल की लिस्ट अगर आप निकालोगे तो उसमें एनडीटीवी भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड इस एनडीटीवी को ही यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि अदानी ने यहाँ पे खरीद लिया। अभी आप, अ, ये नहीं बोल सकते, अ, मतलब क्या हो गया कि ऑफिशियली अभी तक तो हुआ नहीं है, मतलब जस्ट फॉर्मेलिटीज़ बाकी आप चाहो तो ऐसा भी बोल सकते हो। मतलब क्या है, तो चलिए वही चीज़ मैं अभी आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न पे अगर आप जाओगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि 61% से ज़्यादा के शेयर प्रमोटर के पास है, ठीक है। बाकी F I S, D I S, public के पास हम लोग को स्टेक देखने को यहाँ पे मिल रहा है। प्रमोटर में अगर मैं क्लिक कर लेता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेजॉरिटी हम लोग को तीन हिस्से देखने को मिल रहा है प्रमोटर में। उसमें से एक है R R P R holding private limited जिनके पास 29.18% स्टेक है। देन राधिका रॉय, इनके पास इंडिविजुअली 16.32% शेयर है। एंड प्रणय रॉय, इनके पास 15.94 इंडिविजुअली शेयर है। ये जो अभी आप लोगों ने देखा R R P R holding private limited, ये जो आर आर पी आर है ये और कोई नहीं है, ये इन्हीं के नाम हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। सो बेसिकली देखा गया तो ये सभी के सभी शेयर 61% से ज़्यादा के शेयर्स यहाँ पे इन्हीं के पास है। राधिका रॉय, प्रणय रॉय, ये इंडिविजुअल होल्ड कर रहे हैं, ये इन्हीं की कंपनी है।
जो हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, जिसके पास 29% से ज़्यादा के शेयर्स है। और दोस्तों यहाँ पे एक बहुत बड़ा गेम हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है कि अदानी ने इनके शेयर्स यहाँ पे कन्वर्ट करके कब खरीद लिए इन्हीं को पता नहीं चला। एंड यहाँ पे बाकी बचे हुए शेयर्स खरीदने के लिए भी ऑफर उन्होंने यहाँ पे डाल दिया है। मतलब अगर अदानी, जैसे मैंने आप लोगों को बता दिया कि 50% गेम तो उन्होंने जीत ली अदानी ने, मतलब अभी ये सही है गलत है ये तो अगर मतलब जो न्यूज़ हम लोग को सामने आती हुई देखने को मिल रही है, राधिका एंड प्रणय रॉय ये कह रहे हैं कि उन्होंने हमें बिना पूछे, मतलब विदाउट कंसेंट यहाँ पे कंपनी के मालिक से बिना पूछे ये सारी चीज़ें की है जो कि गलत है करके, तो डेफिनेटली वो कोर्ट में इससे रिलेटेड जा सकते हैं। बट फिर भी अगर यहाँ पे एनडीटीवी को खरीदना है तो 50% काम उन्होंने कर लिया, राइट। 29% स्टेक तो अदानी के पास आ गया। अभी किसी भी कंपनी में 29% स्टेक खरीद के आप उस कंपनी के मालिक तो नहीं बोल सकते, तो आपको मालिक बनने के लिए कितना लगता है, 51%। सो दोस्तों बाकी बचा हुआ 50 मतलब, अ, 29% के हिसाब से अगर आप हिसाब लगा लो, 50 माइनस 29 जितना भी बचता है उसको खरीदने के लिए भी उन्होंने ऑफर यहाँ पे दे दी है। एंड डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि बाकी यहाँ पे प्रमोटर के अलावा हम लोग को कुछ यहाँ पे प्लेयर्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, वहाँ से भी वो शायद से माल अगर उठा लेते हैं तो यहाँ पे एनडीटीवी अल्टीमेटली अदानी ग्रुप की कंपनी यहाँ पे हो जाएगी। सो डेफिनेटली एक बहुत ही बड़ा हम लोगों को ये खेल रचते हुए देखने को यहाँ पे मिला है एंड बहुत सारी चीज़ें हम लोग को सीखने को यहाँ पे मिलने वाली है। जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया कि ये न्यूज़ के चलते एनडीटीवी तो डेफिनेटली भागेगा ही भागेगा, अदानी ग्रुप का नाम यहाँ पे लग रहा है। सो अदानी ग्रुप के शेयर्स का नाम जैसे ही, मतलब अदानी के शेयर्स जिस हिसाब से भाग रहे हैं, सो जिन अदानी जिन जिन को खरीदते चला जा रहा है उसमें भी हम लोग को सिनर्जीज क्रिएट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है, चाहे वो एक्चुअली बिजनेस के हिसाब से क्यों ना, मतलब ना हो सही, एटलीस्ट नाम के हिसाब से हो सही। सो एनडीटीवी की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ये कोई वैसे मल्टी बैगर स्टॉक तो है नहीं। अगर आप इसका चार्ट पैटर्न यहाँ पे देखोगे, मतलब मैक्सिमम चार्ट पैटर्न के हिसाब से मैं बताना चाहूँगा, तो ये देखिए यहाँ पे ऐसा ही मतलब खराब परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा था। बट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो फिलहाल जिस हिसाब से ये जो खबर हम लोग को देखने को मिल रही है, इसके हिसाब से एनडीटीवी ज़बरदस्त यहाँ पे भाग भी सकता है। सो जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया दोस्तों, अभी हम लोग न्यूज़ के ऊपर यहाँ पे आ चुके हैं, तो अभी आप लोगों को प्रॉपरली ये सारी चीज़ें पता चल जाएगी। Richest Indian Gautam Adani's group on Tuesday, yes आज ही के दिन ये हम लोग को खबर देखने को मिल रही है, said it will buy a majority, majority मतलब वही कि कंट्रोलिंग स्टेक खरीदने की बात करें, किसमें, एनडीटीवी का फुल फॉर्म ही लिखा हुआ है New Delhi television limited. So definitely हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं बहुत ही बड़ा ये, मतलब जैसे मैंने आप लोगों को अभी वीडियो में भी बताया था कि एक्सपांशन का प्लान तो यहाँ पे देखने को ही मिल रहा है अदानी का, हर सेक्टर में वो एंटर कर रहे हैं, अभी मीडिया सेक्टर में भी उनका एक्सपांशन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वो ऐसे कैसे खरीद सकते हैं, तो इससे रिलेटेड कुछ कहानी आप लोगों को थोड़ा बहुत यहाँ पे पता होनी चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं Adani group firm first acquire a company that in the past was linked to rival billionaire Mukesh Ambani. आप सभी लोगों को पता है मुकेश अंबानी भी मीडिया सेक्टर में है। मीडिया सेक्टर के कौन से पॉपुलर कंपनीज है आप सभी लोगों को पता है, राइट। सो इसी से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो the particular company had loan 250 crore to NDTV 2008 और 2009 की बात है। And the Adani group firm now exercise the option to convert that डेप्ट इनटू, हम लोगों को यहाँ पे मतलब कन्वर्ट होते हुए देखने को मिल रहा है इक्विटी के फॉर्म में 29% के हिसाब से। सो ये सारा खेल हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल गया। एंड आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कि ये 29.18 अभी मैंने आप लोगों को बताया था आर आर पी आर, ये उन्हीं के पास था, वो अभी अदानी के पास यहाँ पे आ जाएगा। एंड बाकी बचा हुआ ख-, खरीदने के लिए मतलब एटलीस्ट 51% के ऊपर जाने के लिए आप देख सकते हैं subsequently it has launch an open offer for the other, या फिर आप बोल सकते हैं another 26% stake in the group said in the statement. मतलब पूरी इस कंपनी को खरीदने की पूरी कोशिश यहाँ पे चल रही है, एनडीटीवी को खरीदने की पूरी कोशिश यहाँ पे चल रही है अदानी की ओर से। इसमें से आधी बैटल तो हो चुकी है, अभी आधी यहाँ पे बाकी है। सो, यहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो तो मैंने आप लोगों को बता दिए, बट आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये शायद से, अ, जो मैटर है वो कोर्ट में जाते हुए देखने को हम लोग को यहाँ पे मिल जाएगा, बिकॉज एनडीटीवी ने स्टेटमेंट जारी किया है। NDTV said the डेप्ट was converted into the equity, ये तो हम लोगों को भी पता चल गया है। बट आगे देखिए क्या लिखा है, without any input from the founder और द कंपनी, मतलब ये बिना बताए ये सारी चीज़ें यहाँ पे हुई है। अभी ये कानून के दायरे में बैठकर ये सारी चीज़ें की है या नहीं की, ये तो कोर्ट डिसाइड करेगा, राइट। तो फिलहाल तो एनडीटीवी ये इससे रिलेटेड स्टेटमेंट यहाँ पे उन्होंने जारी किया कि उनको तो इससे रिलेटेड कोई बात यहाँ पे पता नहीं, नहीं थी। अगर ऑब्वियसली अगर उनको पता होती तो थोड़ा सा अगर पॉलिटिक्स का अगर आप थोड़ा बहुत नॉलेज रखते हो तो डेफिनेटली वो इस चीज़ के खिलाफ ही यहाँ पे रह सकते थे। तो बहुत ही शातिर दिमाग लगाकर प्लान कर कर ये सारी चीज़ें हम लोगों को होती हुई देखने को मिली है। एंड जैसे लास्ट वीडियो में भी मैंने आप लोगों को बताया था कि अदानी वर्सेस अंबानी ये फाइट बहुत ही ज़बरदस्त हम लोग को देखने को मिल रही है। एंड अंबानी की भी अगर हम लोग बात करें तो आप लोगों को पता ही है network 18, C N S, C N N news 18 की बात करें, C N B C, T V 18 की अगर हम लोग बात करें, ये अंबानी के, अ, कुछ हम लोग को मीडिया सेक्टर के प्लेयर्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड इसी को टक्कर देने के लिए अभी अदानी भी हम लोग को एंटर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो डेफिनेटली यहाँ पे ये जो, अ, लड़ाई है वो शायद से थोड़ा कोर्ट मैटर के ओर जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है, क्योंकि ये सारा खेल यहाँ पे रचा है। ऑब्वियसली उनके हाथ से कंपनी चली जाएगी। आर आर पी आर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो सब कुछ ही ख़त्म यहाँ पे हो जाएगा। तो डेफिनेटली वो अपना पूरा मतलब, मतलब जितना हो सके बेस्ट यहाँ पे लगाएंगे एंड इस डील को यहाँ पे कुछ भी करके यहाँ पे रोकने की भी कोशिश शायद से यहाँ पे कर सकता है। बट डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं जो जिस वे से अदानी यहाँ पे आगे बढ़ते ही चला यहाँ पे जा रहा है, डेफिनेटली यहाँ पे और क्या-क्या चीज़ें वो खरीद सकते हैं इससे रिलेटेड कोई यहाँ पे आइडिया लगा ही नहीं सकता। प्लस अगर हम लोग बात करें नो डाउट यहाँ पे ये सारी चीज़ें जो देखने को मिल रही है वैल्यूएशन के हिसाब से, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो कन्वर्ट यहाँ पे होते हुए देखने को मिल रहा है 114 करोड़ के आसपास ये सारी चीज़ें देखने को मिली है। एंड जो ओपन ऑफर यहाँ पे रहने वाला है वो लगभग 500 करोड़ के आसपास रहने वाला है। ये सारा खेल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो डेफिनेटली यहाँ पे अदानी से रिलेटेड बैक टू बैक हम लोग को खबरें देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। एंड एनडीटीवी भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें ऑलमोस्ट 50 टू 60 परसेंट अदानी के झोली में यहाँ पे आ चुका है। अभी आगे क्या होता है वो देखना यहाँ पे पड़ेगा, बट यहाँ पे जो एग्रेसिवनेस जो हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रहा है अदानी ग्रुप के चलते, हर एक सेक्टर में वो यहाँ पे धावा बोलते ही चले जा रहे हैं। सो डेफिनेटली ज़्यादा ओवर एक्सपांशन, जैसे कि हम लोग पोर्टफोलियो की भी बात करते हैं कि डाइवर्सिफाइड होना चाहिए पोर्टफोलियो, बट ओवर डाइवर्सिफिकेशन ख़राब होता है। इनफैक्ट ओवर डाइवर्सिफिकेशन ही क्यों, किसी भी चीज़ की ओवर की अगर हम लोग बात करें, किसी भी चीज़ का अति बहुत ही ख़राब होता है। तो वही चीज़ यहाँ पे हम लोगों ने यहाँ पे देखा भी था कि कैसे यहाँ पे आज के दिन जो रिपोर्ट में हम लोग को देखने को मिला था, फिच की जो सब्सिडरी है उन्होंने वार्न किया था कि ओवर डाइवर्सिफिकेशन कैसा रहता है, वैसे ओवर एक्सपांशन यहाँ पे चलते हुए देखने को मिल रहा है। एंड ओवर एक्सपांशन करने के लिए ओवर कर्जा भी लिया जा रहा है। ये एक अदानी ग्रुप के लिए बहुत ही बड़ा खतरे की घंटी भी आगे साबित हो सकता है। सो अभी ये होगा नहीं होगा ये तो वक्त ही बताएगा, बट फिलहाल ये बहुत बड़ा खेल हम लोग को देखने को मिल चुका है, जहाँ पे एनडीटीवी भी शायद से अभी अदानी के कंट्रोल में हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर आप लोगों के सारे videos free of cost provide कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।